हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 YouTube channel में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपकी नेम या फिर फादर नेम में अगर कोई करेक्शन करना है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक्स हो गई है, तो आपको इस बार ऑनलाइन आवेदन उसके लिए करना पड़ेगा। ऑनलाइन आवेदन आप लोग को जनहित पोर्टल यहाँ पर जो दिखाई जा रहा है, यहाँ से आप लोग को इसमें ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि जनहित पोर्टल में आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो। जैसे ही आप सभी लोग इसमें करेक्शन करने के लिए क्लिक करते हो मार्कशीट में, तो यहाँ पर सीधे जो है लॉगिन का ऑप्शन आता है। आप लोग के जो है यहाँ पर रजिस्टर का ऑप्शन नहीं आता है। और लॉगिन के ऑप्शन में दोस्तों स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं, बहुत से स्टूडेंट्स की सर जो है पासवर्ड में क्या डालें, पासवर्ड में क्या रहेगा, इनरोलमेंट नंबर तो उनको पता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि भैया सबसे पहले आप लोग को इसमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद में ही आप लोग इसमें लॉगिन कर पाओगे। फिलहाल रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर देख लीजिए कोई लिंक नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो यार वीडियो के साथ पूरा अंत तक बने रहिएगा और साथ में आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और उन दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जिनको जो है इसकी ज़रूरत है। तो चलिए मैं आप लोग का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, सीधे इस वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आप लोग को बताता हूं कैसे जो है आप लोग इसमें रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग को अपनी एक ब्राउज़र ओपन कर लेनी है। जो भी ब्राउज़र आप यूज करते हैं उस ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और वहां पर जो है आप लोग सर्च कर लीजिए Studycoach91, ठीक है। Studycoach91 आप लोग सर्च कर लीजिएगा, आपको पहला लिंक मिलेगा studycoach91.com की, उसे आप सभी लोग ओपन कर लीजिए। यहाँ पर मैं डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर दे रहा हूँ क्योंकि भाई हॉरिजॉन्टल में फ़ोन है तो हॉरिजॉन्टल में जो है उतना अच्छा इंटरफेस नहीं दिखाया जा रहा है, जब डेस्कटॉप साइट पर इनेबल होगा तब सही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के सामने मेरा official website Studycoach91 open है। आप लोगों को सीधे नीचे चले आना है इंपॉर्टेंट के सेक्शन में। यहाँ पर आप सभी लोग देख लीजिए bteup name and father name online correction 2022, ठीक है। इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप सभी लोग इस पर क्लिक करोगे आप सभी के सामने इस पोस्ट के बारे में जो है डिटेल्स ओपन हो जाएगी। आप सभी लोग इस पोस्ट को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में देखिए JANHIT Portal Me Registration करने के लिए यहाँ पर जो है लिंक दी गई है क्लिक here, इस पर आप लोग को क्लिक करना है। जैसे ही आप सभी लोग इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है। उसके बाद में वेरीफाई इनरोलमेंट नंबर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सभी लोग वेरीफाई इनरोलमेंट नंबर पर क्लिक करोगे आपकी जो रजिस्टर्ड डेट ऑफ बर्थ है उसकी सिर्फ डेट यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो दिखाया जा रहा है। उसके बाद में आपकी जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसकी फर्स्ट दो डिजिट दिखाई जा रही है, ठीक है। तो ये जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पर फिल कर दीजिए और उसके बाद में जो आपकी मोबाइल नंबर इसमें रजिस्टर्ड है उसको यहाँ पर फिल कर दीजिए, ठीक है। ये सभी चीज़ें फिल करने के बाद में आप लोग यहाँ पर गेट स्टूडेंट डिटेल्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सभी लोग अपना डेट ऑफ बर्थ और अपनी जो है मोबाइल नंबर डालने के बाद में सबमिट करेंगे, आप सभी के सामने जो है इस तरीके से पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड यहाँ पर जो भी क्रिएट कीजिएगा याद रखिएगा, क्योंकि आगे जब आप लोग लॉगिन करेंगे तो वही पासवर्ड आप लोग को जो है वहाँ पर फिल करना होगा और अपनी इनरोलमेंट नंबर फिल करनी होगी।
तो यहाँ पर जो आप लोगों को पासवर्ड क्रिएट करने के बाद यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। पासवर्ड आप लोगों को फिल करने के बाद में रजिस्टर पर क्लिक कर, उसके बाद में यहाँ पर आप सभी लोग देख लीजिए आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुकी है। आप अपने इनरोलमेंट नंबर और अपनी जो है पासवर्ड को डाल करके इसमें लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप सभी लोग इसमें रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आप लोग को फिर जो है बैक चले आना है मेरी ऑफिशियल वेबसाइट, जहां से जो है आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है, ठीक है। यहां पर आने के बाद में ही आप लोग के रजिस्ट्रेशन के नीचे ही आप लोग का यहाँ पर देखिए bteup जनहित लॉगिन का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक here का लिंक है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए अपनी जो है स्टूडेंट लॉगिन, अपनी इनरोलमेंट नंबर और ये जो पासवर्ड आप सभी लोगों ने क्रिएट किया है उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल करके आप लोग लॉगिन कर लीजिएगा। यहाँ से आप सभी लोग लॉगिन कर पाओगे और अपनी अच्छे से जो है करेक्शन कर पाओगे। और आप सभी लोग ध्यान से थोड़ा करेक्शन कीजिएगा, अगर कहीं डाउट रहता है, कुछ प्रॉब्लम रहती है तो आप सभी लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा। और बाकी आप मुझसे कंटेक्ट करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं तो आपको Instagram आईडी जो है नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप सभी लोग मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं फिर हम आपसे अगली वीडियो में अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।